हेलो फ्रेंड्स, आज हम नाइन्थ क्लास की बुक MOMENTS का सेवन्थ चैप्टर करने जा रहे हैं, जिसका नाम है the last leaf, written by O Henry. O Henry का पूरा नाम है विलियम सिडनी पोर्टर। ये O Henry पेन नेम से लिखते हैं। पेन नेम क्या होता है? जैसे आपका एक तो रियल नेम होता है और घर में, गांव में, आस पड़ोस में आपको एक निक नेम से बुलाया जाता है। तो ये O Henry पेन नेम से लिखा करते थे और अमेरिकन शॉर्ट स्टोरी राइटर हैं। शॉर्ट स्टोरी राइटर होने के नाते इन्होंने अपनी एक बुक पब्लिश की 1907 में। बुक का नाम था the trimmed lamp and other stories. इसमें बहुत सारी स्टोरीज हैं और एक स्टोरी है the last leaf. वैसे तो लास्ट लीफ को 1905, 1905 में लिख दिया था, लेकिन पब्लिश हुई है इस बुक के अंदर। ये स्टोरी एक गांव है ग्रीनविच, ग्रीनविच विलेज है जहां पर ये स्टोरी घटित होती है। ये स्टोरी उस समय में लिखी गई है जब न्यूमोनिया एपिडेमिक, न्यूमोनिया महामारी फैली हुई थी और इस गांव में तीन कैरेक्टर्स थे, शिव, जॉन्सी और बहरमैन। इन तीनों कैरेक्टर्स का इस कहानी में बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल है। ये कहानी हमें मैसेज देती है कि हमें सेक्रीफाइस करना चाहिए। यदि हम अपने सेक्रीफाइस से किसी का जीवन बचा सकते हैं तो वह हमें करना चाहिए। एक थीम और है इस कहानी की, वह यह है कि जो होप होती है, जो आशा होती है, उसमें बहुत पावर होती है। तो हमारी will power strong होनी चाहिए। तो आइए देखते हैं कहानी में क्या है। कहानी में शिव एंड जॉन्सी दो यंग आर्टिस्ट हैं। ये दोनों महिलाएं पेंटिंग करती हैं और एक पुराने से घर के थर्ड फ्लोर पे रहती हैं। थर्ड फ्लोर पे एक फ्लैट है, उसमें दोनों रह रही हैं। लेकिन जॉन्सी बीमार है। Johnsy is suffering from pneumonia. Pneumonia इसको हो रखा है और ये अपने बेड पे लेटी रहती है। और वहाँ से एक विंडो में से बाहर की जो बिल्डिंग है उसकी दीवार पे एक क्रीपर है, एक बेल है, एक लता है जिसका नाम है आईवी। आईवी की एक वाइन है, एक लता है, उसको देखती रहती है। जॉन्सी के इलाज के लिए शिव रेगुलर डॉक्टर को बुलाती है। डॉक्टर भी डेली आता है, लेकिन जॉन्सी की कंडीशन में, जॉन्सी के स्वास्थ्य में कोई सुधार नहीं आता।
डॉक्टर शिव को एक साइड लेकर के जाता है और पूछता है, ये जी समथिंग वरिंग जॉन्सी, जॉन्सी को कोई चीज़ परेशान कर रही है क्या? जॉन्सी किसी डिप्रेशन में है क्या? शिव कहते हैं नहीं, ऐसा तो कुछ नहीं है। डॉक्टर कहता है कि मुझे लगता है जॉन्सी ने अपना माइंड बना लिया है कि she will not get well soon, कि वह ठीक नहीं होगी। और अगर जॉन्सी के अंदर will power नहीं होगी जीने की तो दवाइयाँ भी अपना काम नहीं करेंगी, मेडिसिन्स अपना काम नहीं करेंगी। जब शिव ने ऐसा सुना कि जॉन्सी के अंदर तो जीने की इच्छा ही नहीं है, डॉक्टर ऐसा कह रहे हैं, तब शिव ने जॉन्सी का माइंड डाइवर्ट किया, आसपास की चीज़ों में उसका ध्यान लगाने की कोशिश की। Sue talked about fashion, Sue ने फैशन के बारे में बात की, शिव ने कपड़ों के बारे में बात की, और तो और शिव अपना पेंट करने का जो बोर्ड है वो भी उसके कमरे में ही ले आई और वहाँ पर पेंटिंग करने लगी। शिव ने विस्लिंग की, सीटी बजाने लगी ताकि इसका ध्यान डाइवर्ट हो, बीमारी से हटे। लेकिन तभी शिव को अचानक सुनाई दिया, twelve, eleven, ten, nine, eight, seven. Johnsy उल्टी गिनती गिन रही थी कि बारह, ग्यारह, दस, नौ, आठ, सात। तभी शिव ने देखा ये क्या गिन रही है, और देखा कि ये विंडो से बाहर देख रही है और सामने जो ईंटों की बनी हुई दीवार है उस पे एक आईवी क्रीपर है और उसके पत्ते वन बाय वन नीचे फॉल हो रहे हैं, नीचे गिर रहे हैं। इस प्रकार से शिव ने देखा कि जॉन्सी क्या नोटिस कर रही है कि बेल के पत्ते नीचे गिर रहे हैं, आईवी क्रीपर के पत्ते नीचे गिर रहे हैं और जॉन्सी उनको काउंट कर रही है। शिव ने कहा व्हाट्स मैटर, अरे क्या मैटर है, क्या बात है। और जॉन्सी तभी क्या गिनती है, सिक्स। कहती है कि इस बेल के पत्ते नीचे गिर रहे हैं। और जॉन्सी कह रही है कि पिछले तीन दिन से मैं ये देख रही हूँ, तीन दिन पहले तो इस पे लगभग सौ के करीब पत्ते थे, ये वन बाय वन गिरते जा रहे हैं और अब तो फाइव रह गए हैं, एक पत्ता और गिर जाता है, सिक्स के बाद एक और गिर गया तो कितने कहते हैं कि अब तो फाइव रह गए हैं। शिव कहती है तो क्या हुआ, ऑटम सीजन है, पतझड़ का मौसम है, इसमें पत्ते गिरते ही हैं, नवंबर का मंथ है, तो ये कोई बड़ी बात नहीं है। जॉन्सी कहती है कि नहीं, मुझे ऐसा लगता है कि जब इस आईवी क्रीपर का लास्ट पत्ता गिरेगा तो मैं मर जाऊंगी, मैं नहीं बचूंगी, और मैं ये बात तीन दिन से जानती हूँ, पिछले तीन दिनों से मुझे ये बात पता है।
शिव कहती है what nonsense, क्या बातें कर रही हो, अरे पत्तों के गिरने से थोड़े मर जाओगी तुम। और जॉन्सी को ये बात कहती है और उसके बाद इसके लिए सूप लेकर के आती है। जॉन्सी कहती है कि मुझे सूप में इंटरेस्ट नहीं है, मैं लास्ट पत्ते को गिरते हुए देखना चाहती हूँ, अब तो चार ही रह गए हैं। कितने पत्ते रह गए हैं अब? चार पत्ते रह गए हैं। जॉन्सी कहती है तुम बाहर मत देखो, विंडो से बाहर मत झांको, मैं अपनी पेंटिंग बना रही हूँ, नहीं तो मैं कर्टेन को यहाँ पे लगा देती विंडो पे और तुम बाहर ना देख पाती, लेकिन मुझे लाइट चाहिए, पेंटिंग को फिनिश करना है, अपने लिए पैसा कमाना है जो हम दोनों के काम आ सके। जॉन्सी कहती चलो ठीक है, तुम पेंटिंग बनाओ, मैं बाहर देखती हूँ, लास्ट पत्ते का वेट करती हूँ, लास्ट जो पत्ता है, जो लीफ है वह कब गिरता है, और मुझे इसकी वेट है और मैं फेडअप हो गई हूँ, I am tired of, मैं ये पत्ते क्यों नहीं गिर रहे हैं जल्दी से, मैं कब से इनको वेट कर रही हूँ गिरने का, गिरने का कि गिर जाएं, और शायद ये पत्ते भी परेशान हो चुके हैं, थक चुके हैं गिरते गिरते, ये भी नहीं गिर रहे हैं। तो जॉन्सी कहती है कि मैं उसी तरह से परेशान हूँ जैसे कि ये पत्ते गिरने से परेशान हैं। अब शिव कहती है चलो तुम ऐसा करो, ट्राई टू स्लीप, तुम सोने की कोशिश करो, मुझे अभी एक ओल्ड माइनर पेंट करना है। ओल्ड माइनर एक खदान जहाँ से खनिज पदार्थ निकलते हैं, कहते हैं मैं उसको पेंट कर रही हूँ, मुझे वो पेंट करना है और अब मुझे बहरमैन को भी बुला करके लाना है, वो भी शायद मेरी कुछ मदद करते हैं इस पेंटिंग में। और इस प्रकार से शिव जॉन्सी को कह करके कि तुम सो जाओ, अ, बहरमैन जो एक बहुत ही अच्छा पेंटर है उसको बुलाने चली जाती है। और बहरमैन कहाँ रहता है? वह उसी बिल्डिंग के ग्राउंड फ्लोर पे रहता है। शिव परेशान है, वह जॉन्सी के हैंड को भी किस करती है ताकि उसको राहत मिले और चली जाती है बुलाने बहरमैन को। बहरमैन एक सिक्सटी ईयर्स ओल्ड पेंटर है, साठ साल का एक बूढ़ा पेंटर है और बहरमैन की एक इच्छा है, ही हैड अ ड्रीम, क्या सपना था उसका, टू पेंट अ मास्टरपीस। वह एक ऐसी पेंटिंग बनाना चाहता था जो उसकी मास्टरपीस हो, बट उसका ये सपना सपना ही रहा। वह कभी ऐसी पेंटिंग बना ही नहीं पाया जिसे लोग मास्टरपीस कहें, सर्वोत्तम कलाकृति कहें। और तब शिव बहरमैन के पास जाती है, बहरमैन को पूरी बात बताती है। क्या कहती है कि जॉन्सी को ऐसा विश्वास है कि जैसे ही आईवी क्रीपर का लास्ट लीप नीचे गिरेगा वह मर जाएगी।
और जॉन्सी को खाने पीने में कोई इंटरेस्ट नहीं रहा है, ना वह कुछ खा रही है और ना ही कुछ पी रही है। बहरमन कहता है वह पागल है क्या, मूर्ख है क्या, ऐसा थोड़े ही होता है। और शिव बताती है कि जॉन्सी को हाई फीवर है और उसे कुछ भी नहीं सूझ रहा है कि वह क्या करे क्या ना करे। बहरमन कहता है कि चलो कोई बात नहीं, मैं उसको देखने के लिए आता हूँ। और बहरमन शिव दोनों वापस जॉन्सी के कमरे में आते हैं। शिव और बहरमन जॉन्सी के कमरे में बड़े साइलेंटली धीरे से आते हैं और देखते हैं कि जॉन्सी सो चुकी है। तब शिव उस विंडो पर कर्टेन लगा देती है और अगले कमरे में जाकर के वो देखते हैं कि उस आईवी क्रीपर पर केवल एक ही पत्ता रह जाता है और लास्ट पत्ता है, किसी भी मिनट गिर सकता था, किसी भी टाइम वह पत्ता गिर सकता था। और बहरमन शिव उस पत्ते को देखते हैं, बहरमन कुछ भी नहीं कहता और वहाँ से सीधा अपने कमरे में चला जाता है। रात भर बारिश होती रही, बहुत भारी बारिश हुई, आइसी कोल्ड विंड ब्लो करती रही, यानी कि ठंडी हवा चलती रही। और उसके बाद अगली सुबह हो गई। अगली सुबह जॉन्सी जब जागी तो शिव को कहा कि ये पर्दा हटा दो। और शिव बड़ी हेजिटेट कर रही थी, बड़ी हिचकिचा रही थी, क्योंकि उसको था कि लास्ट पत्ता गिर गया होगा। और शिव ने हेजिटेट करते हुए पर्दे को हटाया और बाहर देखा कि लास्ट लीफ अभी भी उसी आईवी क्रीपर पर लगा हुआ है, लास्ट लीफ नहीं गिरा है। इतनी भारी बरसात हुई, हैवी स्टॉर्म, और इतनी ठंडी हवा चली, उसके बावजूद भी ये पत्ता नहीं गिरा। और जॉन्सी को कहती है कि देखो ये पत्ता नहीं गिरा है, अब तुम ऐसा मत सोचो। जॉन्सी कहती है कि मैंने रात को सुना था हवा को चलते हुए, बारिश को होते हुए, मैं तो सोच रही थी ये पत्ता गिर गया होगा, अगर ये पत्ता गिर जाता तो मैं आज मर गई होती। शिव कहती है कि ऐसी बात मत करो, ऐसा मत कहो, देखो पत्ता कितना ग्रीन है और हेल्दी है। ग्रीन और हेल्दी यहाँ पर सिंबल है होप का, यहाँ पर सिंबल है प्रोस्पेरिटी का, यहाँ पर सिंबल है हैप्पीनेस का, यहाँ पर सिंबल है ऑप्टिमिज्म, आशावादिता का। यानी कि अब तक पूरी कहानी में निराशा थी कि पत्ते के गिरते ही जॉन्सी मर जाएगी। अब क्या आ गया है, कहानी में ट्विस्ट आ गया है, इसमें ऑप्टिमिज्म आ गया है, पैसिमिज्म खत्म हो गया है, पैसिमिज्म निराशावादिता खत्म हो गई है। अब इसमें होप है, इसमें हैप्पीनेस है। और जॉन्सी को शिव कहते हैं कि अगर तुम मर जाती तो मेरा क्या होता, मैं तो अकेली रह जाती।
और इसके बाद जॉन्सी हर एक घंटे के बाद उस पत्ते को देख रही है कि अब गिरा, अब गिरा, लेकिन पत्ता अभी भी वहीं पर है, पत्ता नहीं गिरता है। अब जॉन्सी रिकवर होने लगी है, अब जॉन्सी ठीक होने लगी है। शाम के टाइम फिर से तूफान आता है, हवा चलती है, लेकिन पत्ता नहीं गिरता। अब जॉन्सी को थोड़ा शर्मिंदगी महसूस हो रही है। अब वह कहती है कि मैं कितनी बुरी लड़की हूँ, शिव तुमने तो मेरी देखभाल की है, लेकिन मैंने ही तुम्हारे साथ कोई कोऑपरेट नहीं किया है। एक पत्ते ने मुझे सिखा दिया है कि मैं कितनी बुरी लड़की हूँ, how wicked आई, कितनी बेकार हूँ मैं। और अगर मैं बात करूँ इस पत्ते की, तो इस पत्ते की वजह से मैंने तुम्हें भी परेशान कर दिया है। तो अब ऐसा नहीं है। और जॉन्सी यह भी कहती है कि it is a sin to want to die, मरने की इच्छा करना तो अपराध है। तब शिव जॉन्सी को सूप देती है, जॉन्सी को गले लगाती है, जॉन्सी को मिरर देती है ताकि वो अपने बालों को संवार ले, उसके रूम की साफ सफाई करती है। और फिर डॉक्टर भी आता है और डॉक्टर जॉन्सी को देख करके कहता है कि अब ये रिकवर हो रही है, इसके अंदर जीने की इच्छा पैदा हो गई है, अब ये जल्दी से रिकवर हो जाएगी और मैं बहरमन को देखने जा रहा हूँ। डॉक्टर ऐसा इसलिए कहते हैं क्योंकि बहरमन न्यूमोनिया से पीड़ित है। अब बहरमन को न्यूमोनिया हो गया है, जॉन्सी न्यूमोनिया से ठीक हो गई है और डॉक्टर कहता है कि बहरमन के बचने की कोई आशा नहीं है। डॉक्टर ये कहकर चला जाता है कि बहरमन के बचने की कोई उम्मीद नहीं है क्योंकि बहरमन न्यूमोनिया से पीड़ित है। अगली सुबह शिव जॉन्सी के पास आती है और जॉन्सी के हाथों को अपने हाथों में लेकर के कहती है, I have to tell you something, मुझे तुम्हें कुछ बताना है। अब क्या बताना है? शिव जॉन्सी को बताती है कि आज सुबह बहरमन की मौत हो चुकी है, बहरमन मर चुका है और बहरमन पिछले दो दिन से बीमार था और पहले दिन तो जेनिटर ने उसको देखा था। जेनिटर कौन होता है? जेनिटर एक ऐसा व्यक्ति है जो किसी बिल्डिंग की देखभाल करता है। The job of the janitor is to look after a building. एक बिल्डिंग की देखभाल करने का काम जेनिटर करता है, यानी कि उसको जेनिटर कहते हैं। तो शिव जॉन्सी को बताती है कि जेनिटर ने बहरमन को देखा था पहले दिन, वो अपने बेड पे लेटा हुआ था, उसके कपड़े गीले थे, उसके शूज गीले थे और वह कांप रहा था और ऐसा लगता है कि वह उस स्टॉर्मी नाइट को, जिस दिन बहुत भारी बरसात हुई थी, जिस दिन जॉन्सी को यह लग रहा था कि अगली सुबह जब वह उठेगी तो उसे वह पत्ता गिरा हुआ मिलेगा, शिव कहती है कि उस रात वह पूरी रात बाहर रहा था। तब वे दोनों उसके बेडरूम के पास जाती हैं, बेड के पास देखती हैं, वहाँ पर एक सीढ़ी थी, एक लैडर और एक लालटेन अब भी जल रही थी। ये दोनों देखती हैं कि सीढ़ी के पास ब्रश पड़े हैं और कलर्स पड़े हैं, ग्रीन और येलो। अब देखो कलर्स भी दो ही बताए, ग्रीन और yellow. Green is the symbol of optimism and yellow is the symbol of pessimism. यानी कि येलो उदासी का प्रतीक है और ग्रीन आशावादिता का प्रतीक है। ये कलर्स भी उसके पास वहां पर गिरे हुए मिलते हैं। और शिव जॉन्सी को कहती है, अच्छा जॉन्सी एक बात बताओ, अब भी वह आईवी लीप, उस बेल का पत्ता वहीं पर है, क्या तुम्हें नहीं लगता कि इतना तूफान आया, इतनी हवा चली, इतनी बारिश हुई, उसमें भी ये नहीं गिरा? यही वह पत्ता है जो बहरमैन ने उस रात पेंट किया था। इतना रियल लीप उसने बना दिया था कि वह नहीं गिरा। इस प्रकार से बहरमैन ने जो लीप पेंट किया था वह उसकी मास्टरपीस था। क्यों था masterpiece? Because the leaf has the capacity to save the life of Johnsy, क्योंकि उस पत्ते ने जॉन्सी की लाइफ को बचा लिया था, तो इसलिए वह पत्ता बहरमैन की मास्टरपीस बन चुका था। इस प्रकार से ये कहानी समाप्त हो जाती है। बहरमैन ने अपने सर्वोत्तम कलाकृति के माध्यम से एक लड़की का जीवन बचाया और अपने जीवन को गंवा दिया, सेक्रीफाइस कर दिया। और उधर जॉन्सी के अंदर होप पैदा हो गई और होप की पावर ने, होप की ताकत ने उसे बचा लिया। इसीलिए कहते हैं कि विल पावर होनी चाहिए और हमें अपने लाइफ को दूसरों के लिए सेक्रीफाइस कर देना चाहिए, जैसे बहरमैन ने किया था। I hope आपको पूरी कहानी समझ में आ गई होगी। अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, इसे सब्सक्राइब कर दें। वीडियो को लाइक करना और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। कमेंट बॉक्स में कमेंट अवश्य लिखिएगा और बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। Thank you, have a nice time.